जलवायु परिवर्तन कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग ने भारत में टूलकिट केस में गिरफ्तार 22 साल की दिशा रवि के समर्थन में ट्वीट किया है। आपको बता दें कि दिशा रवि राजद्रोहों और अन्य आरोपों के मामले में जेल में है, जिसकी जमानत याचिका पर आज पटियाला कोर्ट में सुनवाई होनी है। वहीं ग्रेटा थनबर्ग द्वारा स्थापित संगठन फ्राइडेज फॉर फ्यूचर ने भी कहा है कि वे शांतिपूर्ण और गरिमापूर्ण ढंग से अपनी आवाज उन लोगों के लिए उठाते रहेंगे जो खतरे में रहेंगे, सबके लिए न्याय सुनिश्चित नहीं करेंगे। इस संगठन की स्थापना थनबर्ग ने अगस्त 2018 में की थी। दिशा रवि की गिरफ्तारी का विरोध करते हुए एफएफ के ट्वीट को लाइक कर थनबर्ग ने ट्वीट करते हुए कहा कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और शांतिपूर्ण तरीके से विरोध प्रदर्शन करने के मानव अधिकार पर कोई बहस नहीं की जा सकती। इधर दिल्ली पुलिस का कहना है कि दिशा रवि के साथ शांतनु मुलुक और निकिता जैकब ने किसान आंदोलन से जुड़ी टूलकिट में एडिट किया था। इस टूलकिट में प्लान था कि कैसे किसानों के प्रदर्शन को आगे ले जाना है। दिल्ली पुलिस ने इसे राजद्रोह का मामला बताया है, जबकि आलोचकों का कहना है कि किसी भी मामले में सोशल मीडिया पर ऐसा कंपेन चलाया जा सकता है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि थनबर्ग ने पहले यह गलत डॉक्यूमेंट ट्वीट कर दिया था, लेकिन बाद में इसे डिलीट कर दिया। दिल्ली में किसानों की 26 जनवरी को होने वाली ट्रैक्टर रैली में हिंसा भड़क गई थी। इधर यह भी बता दें कि पुलिस ने कहा कि दिशा रवि अपने जवाब देने से कतरा रही हैं, जिस पर उनको तीन दिन के लिए जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाए। पुलिस ने फिलहाल दिशा रवि के पुलिस रिमांड बढ़ाने की मांग नहीं की है। पुलिस का कहना है कि वह 22 फरवरी को दिशा रवि, शांतनु मुलुक और निकिता जैकब को एक साथ बिठाकर आमना सामना करना चाहती है, लिहाजा पुलिस कस्टडी की जरूरत 22 फरवरी को रहेगी। पुलिस का कहना है कि दिशा रवि ने सारा दोष निकिता और शांतनु पर मढ़ा है। पुलिस इसलिए आमने सामने बिठाकर पूछताछ करवाना चाहती है। शांतनु मुलुक को दिल्ली पुलिस ने नोटिस भेजकर पूछताछ में शामिल करने को कहा है। बता दें कि मामले में आरोपी वकील निकिता जैकब और शांतनु मुलुक को महाराष्ट्र में हाईकोर्ट से अग्रिम जमानत मिल चुकी है। इधर जलवायु परिवर्तन कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग ने भारत में टूलकिट केस में गिरफ्तार 22 साल की दिशा रवि का समर्थन में ट्वीट किया है। वहीं ग्रेटा थनबर्ग द्वारा स्थापित संगठन एफएफएफ ने भी कहा है कि वे शांतिपूर्ण और गरिमापूर्ण ढंग से अपनी आवाज उन लोगों के लिए उठाते रहेंगे जो खतरे में रहेंगे, सबके लिए न्याय सुनिश्चित करेंगे। दिल्ली पुलिस का कहना है कि दिशा रवि के साथ शांतनु मुलिक और निकिता जैकब ने किसान आंदोलन से जुड़ी टूलकिट में एडिट किया था।
इस टूल किट में प्लान था कि कैसे किसानों के प्रदर्शन को आगे ले जाना है। दिल्ली पुलिस ने इसे राजद्रोह का मामला बताया, जबकि आलोचकों का कहना है कि किसी भी मामले में सोशल मीडिया पर ऐसा कंपेन चलाया जा सकता है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि थनबर्ग ने पहले यह गूगल डॉक्यूमेंट ट्वीट पर ट्वीट किया था, लेकिन बाद में इसे डिलीट कर दिया। गौरतलब है कि दिल्ली में किसानों के 26 जनवरी को होने वाली ट्रैक्टर रैली में हिंसा भड़क गई। वहीं दिशा रवि की तरफ से जमानत की याचिका दाखिल की गई। में आज यानी शनिवार को है। वहीं मामले में आरोपी वकील निकिता जैकब और शांतनु मुलुक को महाराष्ट्र में हाईकोर्ट से अग्रिम जमानत मिल चुकी है।
ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।